नमस्कार, निशा मधुलिका डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम सूखे मटर के छोले बनाएँगे। ये छोले आगरा में स्पेशली आलू की टिक्की के साथ बनाए जाते हैं। वैसे इन्हें कभी भी बना सकते हैं और इन्हें चपाती, पराठे या चावल किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत अच्छे लगते हैं। तो आइए सूखे मटर के छोले बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मटर को धोकर पानी में 8-10 घंटे के लिए भिगोकर रख देंगे। तो ये हमने मटर पानी में भिगोकर ले ली है। अब हम इसे उबालेंगे। उबालने के लिए हम कुकर लेंगे। कुकर में हम भीगे हुए मटर डाल देंगे। एक कप पानी डालेंगे। मटर अच्छे तरीके से पानी में डूब जाए और तीन चौथाई छोटी चम्मच नमक डाल देंगे। एक चम्मच नमक लिया है, थोड़ा सा नमक हम बाद में मसाले में डालेंगे। मिक्स कर देंगे और मटर को एक सीटी आने तक उबलने देंगे। ये मटर हमारी बहुत जल्दी उबल जाती है, लेकिन कई बार हम देखते हैं कि मटर बहुत देर तक उबालने पर भी नहीं उबलती। तब हम क्या करेंगे कि मटर को उबालते समय एक चौथाई छोटी चम्मच खाने का सोडा डाल देंगे और मिला देंगे और मटर को बिल्कुल इसी तरीके से उबालेंगे। कुकर में सीटी आनी शुरू हो गई है। हम गैस धीमी करेंगे और धीमी गैस पर मटर को दो मिनट उबलने देंगे। दो मिनट हो गए हैं और हमारे मटर उबलकर तैयार हो गए हैं कुकर में। हम कुकर को उतार कर नीचे रख लेते हैं और मटर को कुकर का प्रेशर ख़त्म होने तक इसी में रहने देंगे। इसके बाद हम इसे निकालेंगे और जब तक हमारे कुकर का प्रेशर ख़त्म होता है, तब तक हम मटर के लिए मसाला भूनकर तैयार करते हैं। तो हम ये पैन गरम करने रखते हैं। पैन में दो टेबल स्पून तेल डाल देंगे। तेल को गरम होने देंगे। आधा छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। जीरे को हल्का सा भूनेंगे। आधा पिंच हींग। गैस धीमी रखेंगे ताकि मसाले जले ना। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ छोटी चम्मच धनिया पाउडर। मसाले को हल्का सा भूनते हैं और एक छोटी चम्मच अदरक का पेस्ट।
और अब हम डालेंगे टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट। हमने ये दो टमाटर और दो हरे मिर्च लिए हैं, इनका हमने पेस्ट बनाकर ले लिया है। तो ये पेस्ट हम मसाले में डाल देते हैं। और अदरक का पेस्ट ना हो, हमारे पास अदरक है तो इसी में हम अदरक डाल करके पीस लेंगे। तो ये पेस्ट हम मसाले में डालेंगे। टमाटर और हरी मिर्च को बारीक काट करके भी ले सकते हैं और मसाले को तब तक भूनेंगे जब तक कि मसाले से तेल अलग ना होने लगे, अच्छा दानेदार मसाला भूनकर तैयार ना हो जाए। तो मीडियम आग पर मसाले को हम इस तरीके से थोड़ी थोड़ी देर में चलाते हुए भूनेंगे। मसाले से तेल अलग हो रहा है। मसाले में हम लाल मिर्ची पाउडर भी डाल देते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। अगर आप तीखा खाना पसंद करें तो मिर्ची थोड़ी सी ज़्यादा डाली जा सकती है। और अब हम अपने मटर चेक कर लेते हैं। कुकर का प्रेशर ख़त्म हो गया है और मटर बहुत ही अच्छे उबलकर तैयार हुए हैं। मटर दबाकर देखें, मटर एकदम से दब रहे हैं। बहुत अच्छे मटर उबलकर तैयार हुए हैं। मटर को हम मसाले में डालेंगे। मसाले में मिक्स कर देते हैं। और अब हमें अपनी पसंद के अनुसार छोले थोड़े से गाढ़े रखने हैं या थोड़े से पतले बनाने हैं, उसके अनुसार हम पानी डालेंगे। इसमें हम पौना कप पानी डाल देते हैं। और ये जो थोड़ा सा नमक हमने बचाया था वो भी डाल देते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा हरा धनिया मिला देंगे। और छोले को तीन चार मिनट तक ढककर मीडियम आग पर पकने देंगे। चार मिनट हो गए हैं और हमारे छोले भी बनकर तैयार हैं। छोले को प्याले में निकाल लेते हैं। तो मटर के छोले बनकर तैयार हैं। थोड़ा सा हरा धनिया डालकर छोले की गार्निश कर देते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट मटर के छोले बनकर तैयार हैं और इतने छोले परिवार के तीन चार सदस्यों के लिए पर्याप्त हैं। तो आप इन्हें बनाइए, खाइए और अपने अनुभव निशा मधुलिका डॉट कॉम पर शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।